बतिजा ने सोचा कि कैसे इनका नियम तुड़ा और दूसरे दिन उसने प्लान बना दिया हफ्ते के बाद मेरे चाचा की इतना बड़ा संग निकाल के आए गए तो उनकी खुशी में मेरी वार्व से पूरे तख़त गड़ के संग को स्वामी वाथिद आस पास के गाउं वलो को दे दी सब को दे दी सिर्फ एक को नहीं ती खुश्कार मरें दी गया दूसरा对न गया चाचा को तो कुछ नहीं लगता था जो भी लगता नहों चाची को इसे हैए है अध्याद रखना टांग लडाने वाले चाचा नहीं होते हैं चाची थी पाई चाचा ने बोला ने जो और इउ और उरे गवाम में बाटी हैं अपरे नहीं चाचा इतने पोजिट्टिव थे इतने पोजिट्टिव अरे बाडिवेगी के आपे तो आर ला इंग अड़ा ने बार्लाने पत्रिकाँ सबस्タिक सबस्क्राइब सबस्क्राइब स्वामी मार्सल्या शुम हो चुकी है, दस बजे तक पत्री का भी नहीं आया, भतीजा भी नहीं आया, आप चाचा को लगा, टाइम तो हो गया, कुछ नहीं, चाचा तैयर होने लगे, दोटी, कोट, जपा होता है न, उसके ओपर कोट, और उपर बगडी, और दरपण में जाके खड़ा, कैसा लगता हू जीरो लगता हूँ, चाची ने बोला कहा जा रहे हो, पता नहीं है, आज अपने बतीजे का, थोने आमंत्र नहीं है, अरे अपर घरला हो, घरला नहीं, अमंत्र नहीं सस्तो, खाले जाने में तो जाओ, मून या बार, चाचा ने खाची को लोगा, आकेले जाएंगे, वो त पीछे पीछे तो चलना तो, आगे चाचा, पीछे चाची, पंडाल तक पोंच गये, गेट अच्छा बढ़िया बनाया था, दूर, वतीजा गेट के पास कड़ा था, दूर से देखा, चाचा चाची आ रहे है, और मनुमन चाचा को वंदन कर दिया, वा, छरी पाड़ता सं और आपके लिए सफन, सक्सेस, जिसका आपको व्यसंद था, आप धार के तो कर सकते थे, मेरे उपर गुस्सा, लेकिर मैंने आपको इमिटेशन नहीं जिया, तो भी चाचा पदार धम्यबाद है, चाचा जी, लेकिन ये तो क्वार्टर फाइनल थी, अब सेमी फाइनल में जैसे पसार होना है, चाचा और चाची, जैसे गेट के पास आए, चाची को लगा, अब तो देखेगा भथी जाब, और कि आओ सा, आओ सा, पदारो सा, भी राजो सा, आपरा वासने तो जीमन मुह नहीं है यो, तो महरो मिच्छा में जगरो, मैं पदारो, मैं पदारो, पूर के, वहां से जो लोग आ रहे हैं ते उनको पूर रहे, पदारो, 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 शाची को अब नहीं रहा, वीड में चाचा को ऐसी कोनी मा, पदारो, मुझी इमवारो, मुझी देदी धन, खाए भी नहीं रह गए थे, देखो तुमारा नाक कटवाया, दूर से देखता है, नस्दीग में आने के बात भी आपको आमंत्र नहीं देता है वो दूसरों को, अरे, बोली एक है, आपे तो, अज के मत उडान, जमखंडी, जीवन में उतार, चाचा को तो जिंदगी में एकी बार ऐसा प्रसंग आया, आपको दिन में तीन बार ऐसा प्रसंग आते है, इगो हट होता है कि नहीं होता है, उसको बुला है, हमें नहीं होता है, उनके साथ बात की, हमारे साथ बात नहीं करते हैं, आहा, कितनी बात है, दिन में तीन बार कहीं वो हट होता है और आपका दिमाग उस्तान है चाचा ने चाची से कहा कि उसके बहुत सारे बिजनेस रिलेशन है उनको इन्वाइट करना पड़ता है अब है तो घरला है अपने इंविटेशन पी कोई जमने हलो मैं हम आर पीछे मूड के देख लिया बती जाने वाह झाल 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 झाल